दोस्तों, आपने माँ का प्रेम तो सिर्फ इंसानों में देखा होगा, लेकिन मैं एक ऐसी स्टोरी आपको बताने वाला हूँ जिसे आप देख करके समझ जाएंगे कि सिर्फ इंसान ही अपने माँ से प्रेम नहीं करते, बल्कि जानवर भी अपने माँ से प्रेम करते हैं। देखिए, ये रॉकी नाम का डॉग जो जापान में रहता है, उसे बचपन से ही एक गाय ने पाला था। इसी कारण वो इससे उतना क्लोज हो गया, इतना क्लोज हो गया कि जब गाय को बेचा गया तो रॉकी उसके बिना ना खाता था ना पीता था और बार बार चिल्लाता और रोता था, जो उसके आंखों में आप स्क्रीन में देख सकते हैं। इसी के चलते उनके मालिक को जो बेची हुई गाय थी उसको वापस लाना पड़ा और रॉकी को उनको सौंपना पड़ा। देखिए गाइस, कितनी बड़ी बात है कि एक कुत्ता अपने माँ के लिए इतना कर सकता है। तो गाइस, ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं।